iPhone यूज करने वाले अक्सर पूछते हैं कि भाई फोन में फोटोज कैसे छुपाएं, और सही तरीका पता ना होने के कारण कहते हैं कि फोन ही खराब है। तो भाई फोन को खराब बताने की जरूरत नहीं है, सही तरीका जानने की जरूरत है। हेलो दोस्तों, NBT देख रहे हैं आप मेरी अनिकृति के साथ, और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दो स्मार्ट तरीके जिनसे आप अपनी फोटोज को आईफोन में आसानी से छुपा सकते हैं। सबसे पहला फीचर है हिडन फीचर। इसे यूज करने के लिए आपको सबसे पहले वो फोटो खोलनी है जिसे आपने हाइड करना है। उसके बाद आपको यहाँ एक ऑप्शन दिखाई देगा। जब आप इस पर टैप करेंगे और नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ आपको हाइड ऑप्शन लिखा हुआ दिखाई देगा। जब आप इस पर टैप करेंगे तभी आपसे पूछेगा कि आप इस फोटो को हाइड करना चाहते हैं। उसके बाद अगर आप हाइड फोटो पर फिर से टैप करेंगे तो ये फोटो हाइड हो जाएगी। और ये फोटो आपको कहाँ मिलेगी? जब आप एल्बम में जाएंगे तो नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे, रिसेंटली डिलीटेड ऑप्शन के ऊपर आपको हिडन फोल्डर दिखाई देगा। देखिए आपको यहाँ अपनी वो फोटो मिल जाएगी। तो अब आप कहेंगे कि अगर किसी को ये हैक पता है तो क्या किया जाए, तो आप इस फोल्डर को यहाँ से भी हाइड कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको सेटिंग्स में जाना है। इसके बाद आपको फोटो पर टैप करना है। यहाँ आपको ऑप्शन दिखाई देगा हिडन एल्बम के नाम से। When enable the hidden album will be appear in the album tab. अगर आप इसे यहाँ से डिसेबल कर देंगे तो ये फोल्डर आपको फिर दिखाई नहीं देगा। देखिए आप एल्बम में जाकर देख सकते हैं, यहाँ पर जो फोल्डर है हिडन फोटोज का वो चला गया है। तो अगर आपको लग रहा है कि अगर ये हैक भी किसी को पता है और वो जाकर आपके फोटोज देख सकता है, तो दूसरा स्मार्ट आइडिया आपके बड़े काम आ सकता है। इसमें हम फोटोज को नोटपैड में हाइड करेंगे जिस पर हम बकायदा लॉक लगाएंगे। देखिए कैसे। इसके लिए आपको सबसे पहले नोटपैड पर जाना है, यहाँ नया नोट बनाइए और फोटो को यहाँ से इंपोर्ट करेंगे। फिर इसे हम लॉक कर देंगे। इसे लॉक करने के लिए आपको एप्पल आईडी पासवर्ड की जरूरत होगी। देखिए यहाँ मैंने इंसर्ट किया है और ये लॉक हो गया है। अब इसे खोलने के लिए भी आपको वही पासवर्ड चाहिए रहेगा। अब जब आपको ये फोटो चाहिए तो आपको क्या करना है, आप इस नोटपैड को ओपन करें। ओपन करने के लिए आपको पासवर्ड चाहिए रहेगा और उसके बाद आप यहाँ से दूसरी ऐप के थ्रू इसे कहीं भी शेयर कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे फिर से गैलरी में ऐड भी कर सकते हैं।
तो जिन लोगों को आपकी प्राइवेट लाइफ में बड़ा इंटरेस्ट है और जो अक्सर जानना चाहते हैं कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, उनसे आप फोटोज को छुपाना और भी आसान हो जाएगा। तो फोटोज को छुपाने की दो स्मार्ट ट्रिक अगर आपको पसंद आई तो लाइक का बटन दबाइए। अगर आपके पास भी ऐसी कोई ट्रिक है जिससे आपको लगता है कि दूसरों की मदद हो सकती है तो उसे आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। आप कॉमेंट बॉक्स में लिखिए या फिर मुझे इनबॉक्स कीजिए, हम नेक्स्ट वीडियो में उसे आपके नेम के क्रेडिट के साथ शेयर करेंगे। और ऐसे ही स्मार्ट टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए सब्सक्राइब करें NBT Tech.